Rejected का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Rejected का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे रिजेक्ट किया गया हो या जो रिजेक्ट कर दिया गया हो उसे हम Rejected कह सकते हैं एडजेक्टिव के रूप में। इसके अलावा Rejected जो है वो रिजेक्ट का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि रिजेक्ट की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Rejected. और रिजेक्ट का अर्थ होता है त्याग देना, त्यागना, अस्वीकार करना, रद्द करना, नापसंद करना, नामंजूर करना, न चाहना, निकाल देना, खारिज करना या फेंकना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि इस प्रस्ताव को दृढ़ता से खारिज कर दिया गया था तो आप कहेंगे the proposal was firmly rejected, the proposal was firmly rejected. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने उसके निमंत्रण को अस्वीकार कर दिया तो आप कहेंगे he rejected their invitation, he rejected their invitation. या अगर आप ये कहना चाहें कि इस अपील को हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया था तो आप कहेंगे the appeal was rejected by the high court, the appeal was rejected by the high court.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।